हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है ForeverExplorer में। आज काफ़ी दिनों के बाद एक और वीडियो, बहुत टाइम हो गया अपना वीडियो आए हुए। वो थोड़ा इशू हो गया था, कोई लोकल इशू, तो वीडियो अपलोड नहीं कर पाया था, सॉरी। आज आपके लिए बहुत अच्छी वीडियो लेकर आया हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा National Sports University के बारे में, इसके कोर्सेज, इसके एडमिशन कैसे है, क्या-क्या है इसके अंदर फैसिलिटीज़, Sports Facilities और जितनी भी हैं। थोड़ी बात करेंगे एक बेसिक इन्फॉर्मेशन की, ठीक है। तो National Sports University, central university, ये देखो आपको बता दूं कि 2018 के अंदर जो बिल पास हुआ था पार्लियामेंट के अंदर, National Sports University act, उसके तहत इस यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई और मोदी जी का एक ड्रीम प्रोजेक्ट था ये। ये देखिए, ये हमारे सीनियर्स हैं। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी अच्छी फोटोज हैं। जो ये National Sports University है ये इम्फाल के अंदर है, मणिपुर में। इम्फाल मणिपुर की कैपिटल है, इम्फाल वेस्ट में। आपको पता होगा इम्फाल से बहुत सारे, इम्फाल मतलब मणिपुर से बहुत सारे नेशनल प्लेयर्स हैं, हॉकी में, वेट लिफ्टिंग में, बॉक्सिंग में, एस्कॉम मीराबाई चानू, मैरी कॉम, शिवा थापा और भी बहुत सारे हैं। एक देखो आपको बताता हूँ ये मणिपुर में ही क्यों खोला गया इसको। इससे पहले लखनऊ में खोलने की बात हुई थी। लखनऊ में इसलिए नहीं खोला गया क्योंकि जो मणिपुर का जो कल्चर है वो Sports का कल्चर है। आप अगर यहाँ आएंगे तो कभी देखना, मणिपुर के अंदर आने का मौका मिले, हर घर में छोटे से छोटा बच्चा लेके एक बूढ़े व्यक्ति, हर कोई मतलब सुबह शाम आपको रोड पे रनिंग करते हुए दिखेगा। और मतलब Sports इनके कल्चर में है, इसीलिए National Sports University को मणिपुर में खोला गया। देखिए मणिपुर से M C Mary Kom, weight lifter Kunjarani Devi, Mirabai Chanu, Sanjita Chanu, footballers Jackson Singh, बहुत सारे हैं। मणिपुर का क्लाइमेट, क्लाइमेट बहुत अच्छा है।
गर्मियों में थर्टी डिग्री मैक्सिमम है अभी इम्फाल का टेम्परेचर, और सर्दियों में आठ, सात आठ के आसपास रहता है। लेकिन कई जगह हैं जहाँ माइनस में तो नहीं है, लेकिन टेम्परेचर एक दो के आसपास है। अच्छी जगह है, कभी आने का मौका मिले घूमने के लिए बहुत सारी जगह हैं। लोकटक लेक, इंडियाज, इंडिया नहीं वर्ल्ड्स फर्स्ट फ्लोटिंग लेक, इसके ऊपर तैरते घर हैं, बहुत मज़ा आएगा यहाँ हो गए तब। इस्कॉन टेंपल है, आई एन ए म्यूजियम है, ईमा मार्केट, कंगला फोर्ट, बहुत अच्छा है। कनेक्टिविटी इम्फाल की है, एयरपोर्ट है, जो इम्फाल का एयरपोर्ट है वो कनेक्टेड है दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, गुवाहाटी, बैंगलोर, नागपुर से डायरेक्ट कनेक्टेड है। बाकी और जगह से कनेक्टिंग फ्लाइट मिल जाएगी आपको। रेलवे नहीं है फ़िलहाल इम्फाल में, रेलवे का प्रोजेक्ट चल रहा है, 2022 तक पूरा होने की संभावना है। तो चलो बात करते हैं National Sports University के बारे में। National Sports University देखिए दो हज़ार अठारह फाउंडेशन स्टोन जो अपने मोदी जी हैं उन्होंने रखा था। वैसे इसकी शुरुआत सत्रह नहीं सोलह जनवरी, हाँ सोलह जनवरी 2018 को हो गई थी। फाउंडेशन डे सोलह जनवरी 2018 है। और अभी चार स्कूल चला रखे हैं इन्होंने, sports science and sports medicine, sports management and technology, sports education और इंटरडिसिप्लिनरी स्टडीज़। अब इनमें थोड़ा डेवलपमेंट अभी हो रहा है धीरे धीरे सब कुछ। Mission motto, through tireless effort and knowledge towards excellence. जो NSU के मेन फंक्शंस हैं, एक तो एकेडमिक फंक्शन है और रिसर्च, परफॉर्मेंस बहुत ही इम्पोर्टेंट है NSU के लिए। एक ख़ास बात, NSU के इंटरनेशनल कोलेब्रेशन पार्टनर्स हैं। आपको जानकर बड़ी खुशी होगी कि अगर आप यहाँ एडमिशन होता है और आप फर्दर स्टडीज़ के लिए अगर जाना चाहते हैं फॉरेन, तो इनका कोलेब्रेशन है इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ से, जैसे कैनबरा यूनिवर्सिटी है ऑस्ट्रेलिया की, निप्पन एंड त्सुकुबा यूनिवर्सिटी जापान की, और कोलेगन यूनिवर्सिटी है जर्मनी की। इन तीन यूनिवर्सिटी के इनके कोलेब्रेशन है, एमओयू साइन हुआ हुआ है। तो आप अगर अच्छा करते हैं एकेडमिक्स एकेडमिक्स में या फिर Sports में तो आपको मौका मिलेगा, या आपको हेल्प करेंगे।
इंटरनेशनल पार्टनर्स हैं और national partners L N I P Gwalior, SAI Patiala और एल एन सी पी ही त्रिवेंद्रम। अब बात करते हैं हम को करिकुलर एक्टिविटीज़ की। देखो अगर आप यहाँ आते हो तो को करिकुलर एक्टिविटीज़ एनसीसी अभी नहीं है, लेकिन शायद आ जाएगी इस साल। और आपको बहुत सारी एक्टिविटीज़, कल्चरल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेशन का मौका मिलता है। लिटरल लिटरल सोसाइटी है, कल्चरल सोसाइटी है, sports पार्टिसिपेशन ए आई यू में जिन गेम्स के या जिन टीम Sports की टीम है उनमें आपको ए आई यू में या फिर inter university, zonal inter university participation का मौके मिलते हैं। और जैसे फ़ुटबॉल का तो काफ़ी अच्छा है, यहाँ लोकल टूर्नामेंट्स होते हैं तो उनका भी organisation N S U football club बना रखा है, वो खुद करवाता है, पार्टिसिपेट भी करता है। अब हम बात करते हैं कितने कोर्सेज हैं। देखो NSU के अंदर फ़िलहाल दो अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज हैं और दो पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज हैं। अंडर अंडर ग्रेजुएट इन्होंने दिए हैं B S C sports coaching, four year integrated sports coaching course, आठ सेमेस्टर का ये कोर्स है, पचास सीट है फ़िलहाल। ये इंडिया के अंदर पहला कोर्स है, मतलब पहली यूनिवर्सिटी है इंडिया के अंदर जो बीएससी इंटीग्रेटेड कोर्स देगी आपको। बीएससी थ्री ईयर आपको बहुत सारी जगह मिल जाएगा, जैसे स्वर्णिम गुजरात या फिर Tamil Nadu physical education sports university और एक दो जगह और है बीएससी थ्री ईयर। लेकिन उसके बाद आपको एनआईएस डिप्लोमा करना पड़ेगा कोच बनने के लिए। और लेकिन जो NSU का बीएससी sports coaching कोर्स है, इंटीग्रेटेड कोर्स, वो इक्विवेलेंट है एनआईएस डिप्लोमा के, तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट बीएससी के बाद कोच बन सकते हो। अगर आपको कोच बनना है तो ये कोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत, मतलब आपको बताऊंगा मैं कि अगर आपको कोच बनना है, आपका एम है कि आपको सिर्फ और सिर्फ कोच बनना है नेशनल लेवल इंटरनेशनल लेवल का, तो ये कोर्स बहुत अच्छा है, आपको फ़ायदा रहेगा। सेलेक्टेड Sports के अंदर ही है, बात करेंगे वो कौन-कौन से गेम्स के अंदर ये कोर्सेज अवेलेबल है। Next is B P E S, bachelor of physical education and sports. देखो ये जो पहले बी पी ई था तीन साल का, उसका पिछले सालों में यूजीसी ने नाम बदल के BPES कर दिया। और ये Physical Education का कोर्स है, तीन साल का रहेगा। Next is MSc sports coaching. फ़िलहाल एक भी स्टूडेंट नहीं है क्योंकि इतने एडमिशन हुए नहीं। एम ए Sports साइकोलॉजी बहुत धीरे धीरे बहुत अच्छा कोर्स है, स्टूडेंट्स आ रहे हैं। अभी एक कोर्स और आ जाएगा शायद पोस्ट ग्रेजुएट में, एम पी ई एस, जहाँ तक सुना है मैंने एम पी एस के आने की बात है इस साल या अगले साल तक आ जाएगा। बी पी ई एस इन्होंने बात की है, बी पी एड इंटीग्रेटेड की भी अभी चल रहा है इसका, बी पी एस को बी पी एड इंटीग्रेटेड करेंगे या नहीं करेंगे वो देखते हैं। लेकिन बी पी एस के बाद भी आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब ट्वेल्थ के बाद में आपको Physical Education का बी पी एस अच्छा कोर्स है। अगर आपका B P Ed integrated course केवल कुछ जगह ही है, जैसे lnipe gwalior है या फिर एल एन सी पी है त्रिवेंद्रम, वहाँ भी इस साल ये आ रहा है, या फिर पंजाब यूनिवर्सिटी पटियाला में। तो सबकी सीट पचास पचास है। अब एक एक कोर्स को देखते हैं। देखो B S C sports coaching course है क्या वैसे, ये चार साल का एक इंटीग्रेटेड कोर्स है और एट सेमेस्टर का रहेगा। इसके अंदर आपको सारे साइंटिफिक कोर्सेज पढ़, मतलब सारे साइंटिफिक सब्जेक्ट्स हैं वो पढ़ाए जाएंगे, जैसे exercise physiology, biomechanics, kinesiology, anthropometry. और कौन-कौन से Sports डिसिप्लिन है जिसके अंदर आपको ये कोर्स मिलता है। सिर्फ सेलेक्टेड Sports डिसिप्लिन है, जैसे archery, athletic, badminton, boxing, football, shooting, swimming and weightlifting. In courses में ही आपको B S C sports coaching मिलेगी। जो अदर गेम के बच्चे हैं जैसे क्रिकेट, कबड्डी, खो खो, तो उनके लिए अभी शुरुआत नहीं हुई है अभी, क्योंकि शुरुआत हुई है यूनिवर्सिटी की, दो साल हुए हैं, आपको पता है दो साल के अंदर इतना कुछ करना बहुत मुश्किल होता है। करियर आउटकम, आप इसके बाद private coach, national coach, international coach, coaching consult, school colleges के अंदर पर्सनल ट्रेनर, बहुत सारे ऑप्शन हैं। बहुत बढ़िया कोर्स है अगर आपको कोच बनना है तो। Physical education and sports, bachelor of physical education sports, B P S programme overview अगर हम इसकी बात कर रहे हैं तो ये आपको जो बेसिकली एक ग्रेजुएशन प्रोग्राम है, सिर्फ नॉर्मल ग्रेजुएशन है, लेकिन आपकी Physical Education के अंदर ग्रेजुएशन होगी, तो आपको एक्सपीरियंस रहेगा अच्छा। अगर आप इसके बाद bped करते हैं दो साल वाला, या फिर नए डायरेक्ट एम पी एस भी कर सकते हैं। करियर आउटकम, आप Physical Education टीचर बन सकते हो स्कूल, स्कूल्स के अंदर, असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हो, आगे मास्टर्स नेट क्वालिफाई करके कॉलेजेस में या फिर यूनिवर्सिटीज़ में। और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे आपका fitness इंडस्ट्री के अंदर हो गया, yoga industry, administration, physical education assistant director, director.
सो नेक्स्ट अपन देखते हैं पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज। तो पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज क्या क्या दिए हैं यहाँ पे। पहला है MSc sports coaching. MSc sports coaching की हम बात करें तो इन्होंने गेम कम दे रखे हैं फ़िलहाल, athletics, badminton, boxing, football and weightlifting. तो बच्चे कम है तो गेम कम दे रखे हैं। जैसे जैसे आगे मतलब यूनिवर्सिटी की स्ट्रेंथ बढ़ेगी, कैपेसिटी बढ़ेगी तो कोर्सेज भी आएंगे। आपको पता है अगर शुरुआत थोड़े से होती है, इसके भी आउटकम वही है कि अगर आप मास्टर्स के बाद आपको अच्छा और ऑप्शन मिलेगा, मास्टर्स के बाद आप फॉरेन फॉरेन में भी अगर कोच बनना चाहते हो, नॉलेज देखो बहुत अच्छी मिलेगी, इसकी गारंटी है, आपको एक्सपीरियंस बहुत अच्छा मिलेगा। और next is masters of masters in sports psychology. तो जो sports साइकोलॉजी है उसके अंदर, sports साइकोलॉजी के अंदर ये देखो, वैसे तो बहुत जगह कोर्सेज चल रहे हैं साइकोलॉजी के कोर्सेज, एमए साइकोलॉजी के, लेकिन जो sports साइकोलॉजी है वो यहाँ पे पहली बार आया है। अभी तक इसका सिर्फ डिप्लोमा था sports साइकोलॉजी के अंदर, पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा था, जैसे वो क्या बोलते हैं एन ए एस एम मुंबई में था, lnipe में भी था, और आई I am Rohtak उसके अंदर भी sports मैनेजमेंट के अंदर एक एक साल का डिप्लोमा है, पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा। लेकिन जो पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स, पूरा कोर्स दो साल का, वो पहली बार यहाँ आया है। इसके बाद तो अब lnipe में भी आ गया। नेक्स्ट, तो कुछ रूल्स हैं, सारे अभी नहीं बताएंगे, धीरे धीरे आप आओगे तब बता देंगे, दिक्कत नहीं है कोई। बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है, आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। ये हमारा गोल्डन बैच है। थोड़े रूल्स हैं, रूल्स रेगुलेशंस उनके ऊपर बाद में आपको बताएंगे, पहले जान लो क्या कोर्सेज हैं, आपको कौन सा अच्छा लगता है, किसके अंदर एडमिशन लेना है, सब कुछ देख लो, जान समझ लो और लोगों से डिस्कस कर लो, अपने कोचेज से डिस्कस कर लो, अपने वेल विशर से डिस्कस कर लो कि हमें यहाँ जाना चाहिए या ये देखिए, आपको मैं फैसिलिटीज़ की बात कर रहा था, तो ये देखो, ये है हमारा हॉस्टल, ये गर्ल्स हॉस्टल है, एक साइड वाला बॉयज़ हॉस्टल है। सामने एक सुंदर सी ब्यूटीफुल लेक है, ये कैनोइंग और काकिंग के लिए है। पानी हमेशा रहता है इसके अंदर, बारिश होती रहती है, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया मौसम रहता है। ये देखिए एरियल व्यू।
पूरा Campus है एक। अभी देखो इसका जो एग्जिस्टिंग Campus है वो कॉन्ट्रैक्ट पे लिया हुआ है। जो sai का Campus है उसी को इन्होंने आधा कॉन्ट्रैक्ट, आधा इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट पे ले रखा है, लीज पर बोल सकते हो। जो मेन Campus है वो अभी बन रहा है, यहाँ से 18 किलोमीटर दूर रहेगा वो, कोतरुक के अंदर। आगे स्टेडियम्स की बात करते हैं तो इंडोर हॉल स्टेडियम भी है, ताइक्वांडो जिम्नास्टिक जूडो के इंडोर हॉल है, साइकिलिंग वेलोड्रोम भी है, बैडमिंटन का इंडोर है, एक मल्टीपर्पज़ हॉल भी है बड़ा सारा, बहुत अच्छा। ये अपना एथलेटिक और फुटबॉल का ground, athletic stadium, hockey astroturf भी है। एक क्रिकेट की कमी थी तो इस बार वो भी पूरी हो गई। एक क्रिकेट की पिच भी बना दी, नेट वेट लगा दिया अच्छे से। जैसे जैसे बच्चे आ रहे हैं डेवलपमेंट हो रहा है। आप आओगे तो और अच्छा मिलेगा आपको। फुटबॉल का साइड में दो दो फुटबॉल फील्ड और भी हैं। ये तो ऑफिशियल स्टेडियम है। यहाँ पे आई लीग के मैचेज होते हैं, फ्री में, फ्री पास में देखते हैं NSU के स्टूडेंट। ये देखो ये NSU की बिल्डिंग है इधर, ये साइकिलिंग वेलोड्रोम भी है। ए, अंदर से athletic track, eight lane athletic track है ओलंपिक साइज का। स्विमिंग पूल भी है बहुत अच्छा सा, ओलंपिक स्टैंडर्ड स्विमिंग पूल है। साइड में दो छोटे और पूल भी हैं। ये एकेडमिक बिल्डिंग है। ऊपर की जो बिल्डिंग है सेकंड फ्लोर वो NSU की है और नीचे नेशनल स्पोर्ट्स एकेडमी जो ट्वेल्थ सिक्स से ट्वेल्थ तक sports के अंदर जो क्या बोलते हैं स्कूलिंग, उसकी स्कूल है वो। और ऊपर वाली NSU की पूरी बिल्डिंग है। अभी तो शायद नीचे वाली और हो जाएगी और आप इम्फाल पहुंच सकते हो। देखो ये है National Sports University, एकदम ईस्ट में, एकदम अलग कोने में दे रखी है। पहुंचने में बहुत दिक्कत होती है अगर आप ट्रेन वगैरह से आते हो तो। ट्रेन से आपको पहले लास्ट एंड है दीमापुर नागालैंड का, उसके बाद आपको यहाँ से विंगर मिलती हैं जो पहाड़ियों में बारह घंटे के आसपास ले लेती हैं आपको पहुँचाने में। एरोप्लेन की अच्छी कनेक्टिविटी है, बहुत सारी हैं, दिल्ली हैं, डायरेक्ट भी हैं, कुछ स्टॉपेज वाली भी हैं और लगभग हर जगह से मिल जाएंगे एरोप्लेन, तो कोई दिक्कत नहीं है।
मार्केट इम्फाल का बहुत अच्छा है, मौसम बहुत बढ़िया रहता है। ये एकेडमिक नहीं, एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक ओलंपिक भवन के ऊपर। So thank you for watching this video. देखो आज हम मैंने बेसिक डिटेल बताई NSU है क्या और कैसा है, कितना अच्छा है। तो अगर आपको और कोई डिटेल चाहिए तो क्या तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, उसके ऊपर और वीडियो बना देंगे। वेबसाइट है NSU की, N S U dot A C dot in, वहाँ जाके देख लीजिए अगर आपको कुछ और चीज़ की जानकारी चाहिए हो तो। वैसे मैं बना दूंगा। अब अगली वीडियो हमारी होगी एडमिशन के ऊपर। एडमिशन प्रोसेस कोई ज़्यादा इतना हार्ड नहीं है, सिंपल होगा। एक एंट्रेंस टेस्ट होता है, उसके अंदर एक दिन या दो दिन में हो जाता है। उसके सेंटर्स हैं अलग अलग हर कोर्स के, पूरे इंडिया में लगभग हर स्टेट के आसपास एक दो एक, एक सेंटर बना रखा है। और आपको रिटन एग्ज़ाम होती है, स्किल टेस्ट होता है आपका, आपका फिजिकल होता है बस, और फिर आपका एडमिशन हो जाएगा। एडमिशन होने के बाद आप जब आओगे बहुत अच्छा सब कुछ है। So thank you once again watching for watching this video. I hope you like the video. So अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब कर दो यार। धन्यवाद।